Hey guys, welcome to Success Galore. So guys, आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे HISTORY, ठीक है। फ्रॉम बेसिक आज स्टार्ट करेंगे, राइट, कि आखिर इतिहास है क्या। And, uh, from tomorrow and onwards हम हर दिन एक सिविलाइजेशन कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, राइट। एंड गाइज, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है then please subscribe the channel and hit the bell icon. चलिए शुरू करते हैं। अगर मैं HISTORY की बात करूं, यानी कि इतिहास की बात करूं, तो पहला क्वेश्चन आता है कि HISTORY क्या है, what is HISTORY, इतिहास है क्या। सो इट्स वेरी सिंपल कि पास्ट के बारे में जानना, उसी को हम क्या बोलते हैं, इतिहास, यानी कि उसी को हम बोलते हैं HISTORY, राइट। कि पास्ट के बारे में जानने को ही हम बोलते हैं इतिहास। चलिए, the study of past is called इतिहास। अतीत के अध्ययन को क्या कहते हैं हम, इतिहास। अब मेरा एक क्वेश्चन है कि पूरे विश्व की पहली ऐतिहासिक बुक कौन सी थी, ठीक है, first historic book of the world, तो वो थी द HISTORY, द हिस्ट्रीज, ठीक है, या फिर उसे हम बोलते हैं, अ, इसका एक और नाम था हिस्टोरिका, ठीक है। द हिस्टोरीज को ही हम बोलते हैं हिस्टोरिका, जो कि हेरोडोटस के द्वारा लिखी गई थी 484 टू 425 बीसी में। इसमें जो उस टाइम के ग्रीस, अ, ग्रीक और जो पर्शिया का की जो इतिहास था, ठीक है, 5 सेंचुरी, अ, बीसी के आसपास, ठीक है, उसी में, उसी के बारे में इसको इस, इस बुक में लिखा गया है, ठीक है। अगर मैं पूरे विश्व की बात कर रहा हूँ कि पहली ऐतिहासिक बुक हिस्टोरिका थी, तो अगर मैं भारत की बात करूँ तो भारत की पहली ऐतिहासिक बुक थी राजतरंगिणी, राइट, राजतरंगिणी। सॉरी, मैंने यहाँ पे 5 बीसी बोल दिया है, ठीक है, ये गलत है, अन-, नहीं नहीं 5 बीसी, ठीक है, सॉरी सॉरी गलत। राजतरंगिणी जो लिखी गई थी वो लिखी गई थी 12 एडी के आसपास, जिसमें, अ, जम्मू और कश्मीर के बारे में वर्णन है, ठीक है। ये किसके द्वारा लिखी गई थी? ये लिखी गई थी कल्हण के द्वारा, राइट। अब एक सवाल आता है, the father of modern history कौन है? तो फादर ऑफ मॉडर्न HISTORY हैं Leopold von Ranke, right. Seven, seventeen ninety five to eighteen eighty six के बीच में इन्होंने लिखा है। अब ये क्या बोलते हैं? The task of historian was to describe the past as it actually was, right. What is actually was? इतिहासकार का कार्य अतीत का वर्णन करना था, क्योंकि वह वास्तव में था, वास्तव में क्या था, इट्स अ क्वेश्चन, राइट।
ऐसा लियोपोल्ड वॉन रंकले कहा करते थे। चलिए अब अगर मैं HISTORY की बात करूं तो HISTORY को हमने दो पार्ट में बेसिकली डिवाइड किया है। First is pre history and second is history. Pre history में किस किस को हम रखते हैं, जिनका हमारे पास रिटर्न रिकॉर्ड्स नहीं होता है, यानी कि जिनका हमारे पास कोई भी लिखित रिकॉर्ड या अवशेष नहीं, अभिलेख नहीं है, ठीक है। अगर कोई लिखित अभिलेख नहीं है जिनका अनुमान हम केवल अवशेषों पर लगाते हैं, तो वो सब हमने किसमें कैटेगराइज किए हैं, प्री HISTORY में, यानी कि पूर्व इतिहास में। अब HISTORY में हम किस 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 को डाला है हमने, जिनका हमारे पास रिटर्न रिकॉर्ड है, यानी कि लिखित अभिलेख हैं। उन लिखित अभिलेखों से ही हम उनके पॉलिटिकल, कल्चरल या फिर सोशल लाइफ के बारे में जानते हैं। चलिए देखिए, इतिहास में सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है टाइमलाइन। इस टाइमलाइन में जो ये जीरो है, ठीक है, इस ये है जीसस क्राइस्ट का बर्थ। जीसस क्राइस्ट का बर्थ हुआ था, उसके बाद के पीरियड को इन्होंने डिस्क्राइब किया है एनो डोमिनी में, और उससे पहले के पीरियड को इन्होंने डिस्क्राइब किया है बिफोर क्राइस्ट। अब जो बिफोर क्राइस्ट है वो घटते हुए क्रम में है, यानी कि डिसेंडिंग ऑर्डर में है, और जीसस क्राइस्ट के बर्थ के बाद पूरा पीरियड असेंडिंग ऑर्डर में है। अब जो ये एनो डोमिनी है ये एक लैटिन वर्ड है, लैटिन भाषा का वर्ड है, ठीक है, जिसका मतलब होता है in the, in the reign of God, in the year of Lord या in the reign of Lord या गॉड, तो उसको हम बोलते हैं Anno Domini, after the birth of Jesus Christ. ये असेंडिंग ऑर्डर में है, ये डिसेंडिंग ऑर्डर में, यानी कि ये बढ़ते से घटते क्रम में है, ये बढ़ते हुए क्रम में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो हमारी प्री HISTORY है उसको हमने फोर पार्ट्स में डिवाइड किया है। पैलियोलिथिक एज यानी कि पुरा पाषाण युग, मेसोलिथिक एज यानी कि मध्य पाषाण युग, नियोलिथिक एज यानी कि नव पाषाण युग, चैल्कोलिथिक एज यानी कि ताम्र युग। अब जो प्री HISTORY है उसको हम स्टोन एज भी बोलते हैं। स्टोन एज यानी कि पाषाण युग, ठीक है, इसको हम बोलते हैं पाषाण युग।
अगर मैं बात करूं कि पुरापाषाण युग क्या है, जो पुरापाषाण युग है इस टाइम में जो इंसान होते थे, ठीक है, वो बेसिकली हंटर्स होते थे, यानी कि वो शिकारी होते थे। अब वो शिकारी होते थे तो वो या तो आ, उनको फसल वगैरह की कुछ जानकारी थी नहीं, तो वो डिपेंड किस पे रहते थे, वो डिपेंड रहते थे मीट पर या कोई फल या फिर रूट्स, वो इन पर डिपेंड रहते थे। और अगर मैं कपड़ों की बात करूँ तो ऐसा कपड़ों के बारे में भी कुछ भी नहीं था। अगर वो गर्मी का टाइम है तो वो पत्ती लपेट के रह लेते थे, और अगर मौसम ठंडा है तो जो पशु मारे जाते थे उनके खाल को लपेट कर रह लेते थे। अगर मैं इंसान के मरने की बात करूँ तो इस टाइम उनको दफनाने का या उनका दाह संस्कार करने का कोई नियम नहीं था, तो वो वैसे ही छोड़ के आगे चले जाते थे, ठीक है। उसके अलावा ये क्या करते थे, उसके पास कुछ खाने पीने के लिए छोड़ जाते थे, राइट। अगर मैं बात करूं मध्य पाषाण युग की, तो जो पुरा पाषाण युग था उसका थोड़ा सा अपडेटेड वर्जन है मध्य पाषाण युग। इसमें क्या हुआ था कि इन लोगों ने पशु पालने स्टार्ट कर दिए थे, ठीक है। जो एनिमल्स थे उनके साथ फ्रेंडली होना स्टार्ट कर दिया था, जैसे डॉग्स हुए या फिर काउ हुई या फिर बफेलो हुई, ठीक है, इनके साथ फ्रेंडली होना स्टार्ट कर दिया था। लेकिन ये अभी तक थे हंटर्स ही, राइट। अब अगर मेसोलिथिक एज की बात कर रहे हैं तो क्या आपको पता है भारत में एक ऐसी मेसोलिथिक साइट है, यानी कि मध्य पाषाण युग साइट है, जिसको कि यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट में डिस्क्राइब किया है। क्या आप उसके बारे में जानते हैं? सो उसका आंसर है, उस साइट का नाम है भीमबेटका। भीमबेटका ये मध्य प्रदेश में है, नर्मदा नदी के किनारे है। इसको यूनेस्को ने क्यों वर्ल्ड हेरिटेज साइट में डाला है? क्योंकि यहाँ पर पाषाण, मध्य पाषाण का, कालीन युग के पत्थरों पर पेंटिंग की हुई जगह पाई गई है यहाँ पर, इसलिए ये यूनेस्को ने इसको अपनी लिस्ट में शामिल किया है। चलिए अब आगे चलते हैं। हाँ, और यहाँ पे क्या करते थे कि ये डेड बॉडी को, डेड बॉडी के साथ आ, कुछ खाने पीने के लिए डाल देते थे। और क्या करते थे ये उसके साथ साथ, हाँ केवल इस अभी तक भी ये खाने पीने के लिए ही डालते थे और ये दफना लेते थे उनको, ठीक है। अब नियोलिथिक एज यानी कि नवपाषाण युग में क्या हुआ, थोड़ा सा और अपडेट हो गए, इन्होंने क्रॉप कल्टीवेशन स्टार्ट कर दिया।
क्रॉप कल्टीवेशन यानी कि एग्रीकल्चर यानी कि खेती बाड़ी स्टार्ट कर दिया। पशु के साथ थोड़ा सा और ज़्यादा फ्रेंडली हो गए, उन पर डिपेंडेंट हो गए थे ये और उनसे काफ़ी फ्रेंडली हो गए थे। अब इस, इस ड्यूरेशन में क्या करते थे कि अगर कोई इंसान मरता है तो उसको ये दफनाते थे, उसके साथ साथ उसका जो पालतू जानवर होता था उसको भी ये दफना देते थे। ऐसा, ऐसा जो अवशेष मिले हैं, ये कुछ कुछ हमें अवशेष मिले हैं, अ, मेहरागढ़ में, जो कि बलूचिस्तान प्रांत में है पाकिस्तान के। ठीक है, तो नव पाषाण युग की साइट कौन सी हुई? मेहरागढ़। और, अ, मध्य पाषाण युग की साइट कौन सी हुई? भीमबेटका। अब यहाँ पर आप देखिए ये क्रॉप कल्टीवेशन या कि इनके एग्रीकल्चर करना स्टार्ट कर दिए थे। तो एक क्वेश्चन यहाँ पर भी बना जो कि UPSC में आया है कि वो फसल कौन सी हैं, वो पहली दो फसल कौन सी हैं जो कि जिनको कि हम जो, जो सबसे पहले उगाई गई थी। तो उसका आंसर है वीट एंड बार्ले। ठीक है, गेहूँ एंड बार्ले को आई थिंक ज्वार या मक्का कहते हैं, वो आप एक बार गूगल कर लीजिए, इतना मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं है। ज्वार या मक्का बोलते हैं, आप मुझे भी बताइए इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है। लेकिन इसका करेक्ट आंसर क्या है? Wheat and barley are the two crops जो सबसे पहले उगाई गई थी। अब अगर हम बात करें चैल्कोलिथिक एज की, तो इसमें क्या हुआ, इसमें हम लोग कॉपर यूज़ करने लगे थे। कॉपर, कॉपर यानी कि जो हमें नॉर्थ इंडिया में मिलता है, कॉपर जो माइंस हैं वो नॉर्थ इंडिया में मिलती हैं। तो इसकी जो साइट्स होंगी वो कहाँ होंगी, वो भी नॉर्थ इंडिया में होंगी। कोई भी, अ, चैल्कोलिथिक एज की जो साइट है वो साउथ इंडिया में नहीं है। ठीक है, इसको आप याद रखिए, कोई भी साउथ इंडिया में नहीं है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन बना कि वो फर्स्ट मेटल कौन सा था जिसको कि हमने यूज़ किया था, यानी कि फर्स्ट, फर्स्ट या, या फिर earliest used metal was copper, right. ये UPSC में भी क्वेश्चन आया है और काफ़ी एग्जाम में और भी क्वेश्चन आया है। ठीक है, अब अगर मैं बात करूं जैसे कि मध्य पाषाण युग की बात करें, ठीक है, तो कुछ एक नाम है जो आपको जानने ज़रूरी भी हैं। ठीक है, तो सबसे पहला है who is the father of prehistoric archaeology of India. So इसका आंसर है रॉबर्ट ब्रूस। ये कौन थे? ये जियोलॉजिस्ट थे। कहाँ पर ये जियोलॉजिस्ट थे? ये थे जो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया था, वहाँ पर ये जियोलॉजिस्ट थे। अब जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी अठारह सौ इक्यावन में। अब इनको फादर क्यों बोला जाता है? क्योंकि सन अठारह सौ, अठारह सौ तिरसठ में इनको एक हैंड एक्स मिला था, यानी कि एक, अ, अ, ल-, कुल्हाड़ी मिली थी। कहाँ मिली थी? तमिलनाडु में। अब मैंने बोला कुल्हाड़ी मिली थी, इसका मतलब ये नहीं कि उन्हें पड़ी हुई मिली थी, उसकी उन्होंने पूरी, अ, जांच पड़ताल की थी, पूरी खुदाई वगैरह की थी, उसके बाद उन्होंने इसको पाया था हैंड एक्स को। ठीक है, अब अगर मैं यहाँ पर pre historic, archaeology of India की बात कर रहा हूँ, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि जो मेसोलिथिक एज थी, यानी कि मध्य पाषाण कालीन युग था, वहाँ के जो आर-, आर्कियोलॉजिकल, आर्कियोलॉजी, अ, मटेरियल्स मिले थे, यानी कि आर्कियोलॉजिकल मटेरियल्स मिले थे, उसका क्रेडिट किसको जाता है? तो वो जाता है क्रेडिट जॉन इवांस को। इनको क्यों जाता है? क्योंकि इन्होंने एक्स के वे-, एक्स के, एक्सकेवेटेड किए थे। इन्होंने क्या निकाला था? इन्होंने शक्कर और रोहरी निकाला था। कहाँ मिला था? सिंध प्रांत में, जो कि अभी पाकिस्तान में है। कब किया था इन्होंने ये? अठारह सौ छियासठ में। अब अगर हम ये जान रहे हैं तो हमें एक और चीज़ बताइए कि मेसोलिथिक के बाद क्या आया था? नियोलिथिक, नवपाषाणकालीन युग। तो वहाँ के जो आर्को, आर्कियोलॉजिकल मटेरियल्स थे उसकी खोज किसने की थी? उसका क्रेडिट जाता है डॉक्टर प्रिमरोज को। अब इनको ये, अ, जो क्रेडिट जाता है वो क्यों जाता है? क्योंकि इन्होंने, अ, लिंगासुर, अ, जगह है कर्नाटका में, वहाँ पर इन्होंने पॉलिश्ड स्टोन नाइफ्स यानी कि पत्थर के जो चाकू होते हैं वो मिले थे इनको। इसके अलावा इनको जो तीर के सर होते हैं वो भी इनको मिले थे, ये भी पत्थर से ही बने हुए थे। ये इनको मिले थे लिंगासुर कर्नाटका में। इन्होंने जो इसकी खोजबीन की थी ये की थी 1842 में। तो ये कुछ नाम है जो जानने आवश्यक नहीं है, लेकिन जानना आपको चाहिए। अब एक और चीज़ आती है, जैसे कि अगर मैं नियो नियोलिथिक एज की बात करूँ, ठीक है, तो यहाँ पर या फिर मैं पुरा का पाषाण युग से ही बात करूँ तो ये लोग रहते कहाँ थे? ये लोग, इनका जो रहना था वो केव्स में था, या तो ये केव्स में रह लेते या फॉरेस्ट में रह लेते थे, ठीक है। इसके अलावा जो जैसे बड़े-बड़े पेड़ होते हैं, राइट, उनकी जो बहुत हरी भरी और बड़ी टहनियाँ होती थी, तो ये उस पर भी रेस्ट कर लिया करते थे। अगर मैं मियोलिथिक एज की बात करूँ तो मियोलिथिक एज में कहाँ रहते थे? मियोलिथिक एज में ये थोड़ा सा अपडेट हुए थे, जैसे कि बताया भीमबेटका, तो ये गुफा में अच्छे तरीके से रहना स्टार्ट कर दिया था। अगर मैं नियोलिथिक एज की बात करूँ तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया था कि जो बांस की हट होती थी, यानी कि झोंपड़ी होती थी, वहाँ ये रहना स्टार्ट कर दिए थे, पशुओं को पालना स्टार्ट कर दिए थे और खेती-बाड़ी करना स्टार्ट कर दिए थे। तो यहाँ से, यहाँ से आज का जो, आज का जो इंसान है धीरे-धीरे यहाँ से बनना स्टार्ट हुआ था, क्योंकि ये घर में रहना भी स्टार्ट कर दिया था, खेती-बाड़ी करना भी स्टार्ट कर दिया था और पशुओं को पालना भी स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। चलिए, तो वो आज हमने बेसिक, बेसिक नॉलेज ली है कि आखिर इतिहास है क्या, बेसिक नॉलेज ली है कि HISTORY है क्या, इतिहास है क्या। अब हम कल से इसे टॉपिक वाइज कवर करेंगे। कल कौन-कौन से टॉपिक कवर करेंगे? कल हम करेंगे इंडस वैली सिविलाइजेशन, हड़प्पा सभ्यता, वैदिक कल्चर, ये तीनों हम कल कवर करेंगे। इसके अलावा अभी हम आधे घंटे यानी कि thirty to forty five minutes बाद मिलते हैं, जिसमें हम कवर करेंगे रीजनिंग का जो टॉपिक था, कोडेड इनइक्वालिटीज़, इसको हम कवर करेंगे। उसमें हाफ एन आवर बाद मिलते हैं इसमें। उसके बाद, अ, 10 से 11 के बीच में जो previous year questions, previous year नहीं, जो अक्टूबर मंथ्स की हमने सीरीज स्टार्ट की है, जो करंट अफेयर सीरीज है, अक्टूबर से अभी तक के जितने भी करंट अफेयर्स हैं टिल डेट, हम उसमें जो बचे हुए अभी, अ, क्वेश्चंस हैं उसको कवर करेंगे। और गाइज आपने अभी तक मुझे बताया नहीं है कि जो कंप्यूटर अवेयरनेस की क्लास है, उसको हम किस हिसाब से स्टार्ट करें, किसके अकॉर्डिंग स्टार्ट करें। या तो हम बेसिक से स्टार्ट कर सकते हैं या फिर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस से स्टार्ट करें। अगर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे तो हमें हमारा, अ, लेवल पता चलेगा कि हम कहाँ स्टैंड करते हैं, कहाँ हम खड़े हुए हैं। या फिर हम बेसिक से भी स्टार्ट कर सकते हैं। आप जैसा भी हो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। इसका वीडियो आपको कल मिल जाएगा, फर्स्ट वीडियो। एंड ये ओवरऑल हम कवर करेंगे 10 से 12 क्लासेस में, राइट। एंड ये RRB PO मेंस के लिए बहुत, PO और CLERK मेंस के लिए बहुत ज़रूरी टॉपिक है कंप्यूटर अवेयरनेस। 40 क्वेश्चंस होंगे, 20 मार्क्स के होंगे, राइट। और ये आप इस, इसमें आप अपने आप को श्योर कर सकते हैं कि हम 20 में से मैक्सिमम अगर हमारे कम भी आए तो 15 टू 18 मार्क्स हम ला सकते हैं। एंड मेंस एग्जाम के लिए इतने मार्क्स बहुत अच्छे होते हैं। बाकी हम जी ए, जी ए से भी कवर कर ही रहे हैं, जी ए एंड बैंकिंग अवेयरनेस से। चलिए, so guys this is the end of this video. Please guys मुझे कंप्यूटर अवेयरनेस के बारे में भी बताइए एंड मिलते हैं 30 टू 45 मिनट्स बाद। So guys this is the end of this video. If अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है then please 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 channel subscribe कीजिए and hit the bell icon. Take care, bye bye, God bless you all.